हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, यूपी बोर्ड के द्वारा विज्ञान का मॉडल पेपर जो जारी किया गया है, यहाँ पे इसका हम संपूर्ण हल देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये मॉडल पेपर ऐसा है जहाँ से आपके दो हज़ार चौबीस में होने वाले बोर्ड एग्ज़ाम में मैक्सिमम सवाल आता है। इस प्रश्न पत्र का जो है आप पूरा हल देख के जरूर जाइएगा। यहाँ पे आप सभी को सभी संपूर्ण हल कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए, आपका मॉडल पेपर जो है आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में आएगा और जो आपको पेपर हल करने के सम, लिए समय दिया जाएगा तीन घंटा पंद्रह मिनट का संपूर्ण समय मिलेगा और आपका जो पूर्णांक रहेगा टोटल सत्तर नंबर का रहेगा। यहाँ पे इसके कुछ निर्देश दिए गए हैं, इसको आप पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो निर्देश है आपको बता देते हैं। देखिए, प्रश्न पत्र को मिलने के लिए टोटल पंद्रह मिनट का समय मिलेगा। इसमें दो खंड खंड अ और खंड ब रहेंगे। खंड अ में तीन उपखंड होंगे, खंड क, ख और ग होंगे। ठीक है, यहाँ पे जो खंड अ है इसमें बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे जिसे ओ एम आर सीट पे आपको हल करना है। इसमें किसी भी देखिए यहाँ पे जो खंड अ है, ठीक है, बहुविकल्पी प्रश्न रहेंगे, प्रत्येक एक नंबर का है। ठीक है, जितने भी इंपॉर्टेंट इसमें पॉइंट वही सिर्फ बता रहे हैं। ठीक है, इसमें सभी प्रश्न करना अनिवार्य है। और खंड ब है जिसमें आपको उपखंड दिए रहेंगे, उसमें से आपको उत्तर पुस्तिका पूरा आंसर देना रहेगा। ये इसके कुछ कुछ मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो निर्देश थे आपको बता दिए हैं। अब यहाँ से प्रश्न हल करना स्टार्ट करते हैं। देखिए, खंड अ है बहुविकल्पी प्रश्न, यहाँ से उपखंड क स्टार्ट होता है। प्रत्येक जो है एक नंबर का रहेगा। ठीक है, ध्यान दीजिएगा। देखिए, आपका पहला नंबर का सवाल जो है कि दो पृष्ठों से घिरा हुआ कोई पारदर्शी माध्यम जिसका एक या दोनों पृष्ठीय गोली है कहलाता है। ऑप्शन है गोली दर्पण कहेंगे उसे, त्रिज्या कहेंगे, गोली लेंस कहेंगे या समतल दर्पण कहेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिए कि दो पृष्ठों से घिरा हुआ पारदर्शी जो माध्यम होता है उसे हम गोली दर्पण कहते हैं। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए, दूसरा नंबर का कि दंत विशेषज्ञ मरीजों के दांतों का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं। ठीक है, देखिए जो आपके दांत होते हैं उस दांत को देखने के लिए मरीज जो होते हैं कौन सा दर्पण का प्रयोग करते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा अवतल दर्पण का। तो इसका सही जवाब होगा ए, अवतल दर्पण का इसलिए प्रयोग किया जाता है, इसके द्वारा जो प्रतिबिंब होता है बड़ा बनता है, बड़ा बनने के कारण वो जो डॉक्टर होते हैं अवतल दर्पण का प्रयोग दांतों को देखने में करते हैं। ठीक है, देखिए अगला नंबर तीसरा नंबर का सवाल क्या है आपका कि किसी उत्तल लेंस के सामने टू एफ और अनंत के बीच कोई बिंब रखा गया तो उसका प्रतिबिंब बनेगा। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स ये आप क्या है एक उत्तल लेंस है। ठीक है, देखिए यहाँ क्या कहा है और उत्तल लेंस, यहाँ पे देखिए मुख्य अक्ष है, यहाँ पे ये एफ वन हुआ, ये टू एफ टू हुआ, टू एफ वन हुआ और यहाँ ये अनंत है, इसके बीच में वस्तु रखा गया है, ठीक है, इसके बीच में वस्तु रखा गया है। यहाँ पे एफ टू ले लेते हैं, यहाँ पे क्या करते हैं टू एफ टू ले लेते हैं, ठीक है, टू एफ टू। यहाँ से देखिए जब मुख्य अक्ष के समांतर प्रतिबिंब चलता है तो ये आपके द्वितीय फोकस से होकर जाएगा, ठीक है। ये क्या कीजिएगा, प्रकाशिक केंद्र से गुजारिए, ठीक है। तो देखिए ये जो प्रतिबिंब बनता है यहाँ पे बनेगा, और ध्यान दीजिए कैसा प्रतिबिंब बन रहा है, ये देखिए वास्तविक है, उल्टा है, वस्तु से छोटा है। यहाँ पे ऑप्शन देखेंगे तो वास्तविक उल्टा वस्तु से छोटा, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। अगला नंबर देखिए, चौथा नंबर का क्या है आपका कि मानव नेत्र अभिनेत्र लेंस की फोकस दूरी को समायोजित करके विभिन्न दूरियों पर रखी वस्तुओं को फोकसित कर सकता है, ऐसा हो पाने का कारण है। ऑप्शन आपका है कि जरा दूरदृष्टि होगा। चलिए अगले और ऑप्शन को देखते हैं। इसमें देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, देखिए अगला क्या है, समंजन, निकट दृष्टि दोष, दीर्घ दृष्टि दोष। तो इसका सही जवाब होगा बी वाला, समंजन, ठीक है, समंजन करके किसी वस्तु को देखता है। अगला पांचवा नंबर का देखिए, कॉलम ए में दी गई राशियों का सुमिलित कॉलम बी में दिए गए एस आई मात्रकों का सही विकल्प चुनिए। यानी कि आपको कॉलम ए और कॉलम बी जो दिया है इसमें आपस में मिलान करना है। यहाँ पे ध्यान दीजिए, विद्युत विभवांतर का मात्रक क्या होता है, तो विद्युत विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। तो यहाँ पे देखिए पहले का चौथा हो जाएगा, ठीक है। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, तो विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर होता है। विद्युत शक्ति का मात्रक क्या होता है, तो वाट होता है। प्रतिरोध का मात्रक ओम होता है, ठीक है, आपस में मिला लीजिए। अब देखिए इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा, देखिए पहले का चौथा है, देखिए पहले का चौथा ये ये ऑप्शन सही हो सकता है, ये ऑप्शन हो सकता है, ये और ये दोनों तो आपस में गलती हो जाएगा। विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है, तो विद्युत धारा का मात्रक एम्पियर, तो पहला सही होगा। तो देखिए दूसरे का पहला, तो ये वाला तो गलत हो गया ना यहाँ पे, तो सिर्फ एक ही ऑप्शन बच रहा है, दूसरे का पहला, तो ये वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन का सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। देखिए यहाँ पे दो चालक तार जिनके पदार्थ लंबाई तथा व्यास समान है, किसी विद्युत परिपथ में पहले श्रेणी क्रम में और फिर पार्श्व क्रम में समायो संयोजित किया जाता है। श्रेणी क्रम तथा पार्श्व संयोजन में उत्पन्न ऊष्माओं का अनुपात क्या होगा। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि दो चालक तार जिनके पदार्थ की देखिए लंबाई और व्यास क्या है, आपस में समान है। तो देखिए यहाँ पे क्या है, पहले इसे श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो पहले ऊष्मा का फार्मूला देख रहे थे, एच इक्वल टू क्या होता है, V square R upon T होता है, ये फार्मूला होता है। यहाँ पे इसकी लंबाई समान है, इसमें वोल्टेज की बात कहा नहीं, कहीं पे वोल्टेज की बात नहीं कहा है। यहाँ वोल्टेज क्या होगा, सेम होगा और यहाँ पे समय दोनों क्या होगा, बराबर होगा। यहाँ पे देखिए पहले इसको क्या कह रहा है, श्रेणी क्रम में, तो दो चालक तार है, यहाँ पे तुल्य प्रतिरोध श्रेणी क्रम में क्या हो जाएगा, देखिए सीरीज में क्या हो जाएगा, R one plus R two, ठीक है। लंबाई और व्यास समान है, दोनों का प्रतिरोध भी समान होगा, तो आर प्लस are बराबर कितना हो जाएगा, टू are हो जाएगा, ठीक है।
श्रेणी क्रम में जोड़े तो ये आया। फिर इसको क्या करें, पासर मतलब समांतर क्रम में, जब समांतर क्रम में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, one upon R equal to one upon R plus one upon R हो जाएगा, दोनों प्रतिरोध समान है। देखिए हर बराबर तो जोड़ लीजिए, एक एक दो बटा के आर हो जाएगा। यहाँ पे देखिए श्रेणी क्रम में, यानी श्रेणी क्रम में देखिए पहले श्रेणी क्रम में कहा है ना, तो श्रेणी क्रम में क्या हो जाएगा आपके एच, चलिए एच एस ई ले लेते हैं, सीरीज में हो गया, समांतर में एच पी मतलब पैरेलल में, इसका अनुपात दिखाना है। देखिए we square T, अब इस आर की जगह कितना लेंगे श्रेणी में टू are ना, तो यहाँ पर टू are रख लीजिए अपान पूरा के बटा में। देखिए V square T upon parallel में क्या है टू अपान are है, तो टू अपान are ले लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए आपको बार बार बताएं कि जब बटा के बटा, देखिए चलिए यहाँ पे हल कर लेते हैं या यहीं पे हल कर लेते हैं। देखिए H S E upon H parallel, जब बटा के बटा रहा था तो पलट जाता है ना, तो देखिए V square T upon two R गुणे, ये पलट जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये पलटेगा ना तो ये ऊपर चला जाएगा। देखिए कितना जाएगा टू बटा के आर, इसके बटा में क्या हो जाएगा, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा ये पूरा भिन्न पलट जाएगा ना, तो we square T, ठीक है। देखिए ये पूरा इससे कट जाएगा, देखिए बटा के बटा होगा तो फिर ये पलट जाएगा आपस में, तो ये हो जाएगा वन अपान टू are गुणे, ये देखिए दो बटा के आर, आर ऊपर चला जाएगा, दो नीचे आ जाएगा, दो से दो कट गया तो ये कितना हो जाएगा वन अपान दो दूना के चार। तो अनुपात में कितना है एक बटा के चार, अनुपात में लिखना रहेगा तो कितना लिखेंगे एक अनुपात चार लिखेंगे, कितना लिखेंगे एक बटा के चार, यानी कि अनुपात में लिखेंगे तो देखिए यहाँ पे वन अपान अनुपात चार है ना, तो ये वाला नहीं, ये सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका सही हो जाएगा। तो इस प्रश्न को इस प्रकार से आपको लगाना था। अगला सातवां नंबर का सवाल देखिए, किसी विद्युत धारावाही सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र होता है, ठीक है। ऑप्शन शून्य होता है, इसके सिरों की ओर जाने पर घटता है, इसके सिरों की ओर जाने पर बढ़ता है, सभी बिंदुओं पर समान रहता है। तो किसी विद्युत धारावाही सीधी परिनालिक सीधी लंबी परिनालिका के भीतर चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है, तो सभी बिंदुओं पर समान होता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ उपखंड ख स्टार्ट होता है जिसमें रसायन विज्ञान के सभी सवाल हैं। आठवां नंबर का देखिए, बेंजीन का संरचना संरचनात्मक सूत्र होता है, तो इसको ध्यान दीजिए, इसमें से देख के यहाँ पे ऑप्शन आपको लगाना है कि इसमें से बेंजीन का सूत्र क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बेंजीन का, तो इसको डायरेक्ट आप याद रखिएगा। देखिए बेंजीन का सूत्र ये होता है सी वाला ना, सी बांड सी, ठीक है, डबल बांड इसके बीच में बनाया, तो ये बेंजीन का सूत्र ये वाला होता है। तो आठवां का सी है तो आठवां का देखिए सी वाला सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब अगले नंबर के सवाल को देखते हैं, ठीक है। इस प्रश्न पत्र का संपूर्ण हल देख के आप बोर्ड के एग्जाम में जाइएगा, आपके मैक्सिमम सवाल आपके जो मॉडल पेपर यूपी बोर्ड के द्वारा जारी किया जाता है उसी में से ही आता है सभी सवाल।
निम्नलिखित में से समजातीय श्रेणी, आपको समजातीय श्रेणी बताना है कि समजातीय श्रेणी कौन सा है। देखिए समजातीय श्रेणी में क्या होता है, सी एच टू का अंतर होता है, यानी दो समजातीय श्रेणी में कितने किसका अंतर होता है, सी एच टू का। यहाँ पे देखिए ऑप्शन देखिए सी एच फोर दिया, सी टू एच फोर, तो देखिए सी और सी के बीच में एक का अंतर है और एच फोर और एच सिक्स में छः में से चार गया दो, यानी दो दो का अंतर है ना। हाइड्रोजन में दो का अंतर, कार्बन में एक का अंतर, तो पहले वाला सही हो जाएगा, इसमें पहले का सही है। अब आगे देखिए C H three O H, C H three C double O H, तो देखिए सी एक है सी एक है, तो हाइड्रोजन देख लीजिए तीन एक चार हाइड्रोजन है, तीन एक चार हाइड्रोजन, तो ये वाला ऑप्शन तो होगा नहीं। अगला देखिए सी, देखिए यहाँ दो हो गया, सी एक है तो एक कार्बन का अंतर है, जबकि छः है तीन और चार, तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, ये वाला ऑप्शन नहीं होगा, ठीक है, ये वाला ऑप्शन नहीं होगा यहाँ पे। अब यहाँ पे देखिए नौवां नंबर, यहाँ पे अगला नंबर देखिए सी यहाँ पे एक है, सी यहाँ पे कितने हैं, दो हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका हाइड्रोजन कितने, चार है, हाइड्रोजन या पाँच एक छः, तो कितने हो गया पाँच एक छः, यहाँ पे कितना हो गया आपका, देखिए कार्बन में एक का अंतर आ जा रहा है, हाइड्रोजन में कितना दो का अंतर आ जा रहा है ना। इस प्रकार से पहला और चौथा हो जाएगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, पहला और चौथा, देखिए कहाँ पे पहला और चौथा, तो बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप आप निकाल सकते हैं सजातीय श्रेणी, ठीक है। अब देखिए दसवां नंबर का, पृथ्वी के भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्वों का यौगिकों को कहते हैं, क्या कहते हैं। यहाँ पे ध्यान, भूपर्पटी, पृथ्वी के भूपर्पटी में प्राकृतिक रूप से पाए जाने वाले तत्व या यौगिक को क्या कहते हैं, खनिज कहते हैं। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही होगा। अगला देखिए आठवां नंबर का सवाल क्या है, ग्यारहवां नंबर का, कि दांतों का क्षय कब प्रारंभ होता है। तो दांतों का क्षय आप याद रखिए पाँच दशमलव पाँच, जब इसका पी एच मान पाँच दशमलव पाँच से कम होने लगता है ना, तो दांत क्षय होने लगता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। मुंह का पी एच पाँच दशमलव पाँच से कम होने लगता है, दांतों का क्षय स्टार्ट हो जाता है। अगला नंबर देखिए बारहवां नंबर का, ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, जिंक सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कर जिंक सल्फेट तथा हाइड्रोजन गैस बनाता है, यह एक विस्थापन अभिक्रिया है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे जिंक सल्फ्यूरिक अम्ल, जिंक जो होता है ना सल्फ्यूरिक, जेड एन जो होता है सल्फ्यूरिक अम्ल H two S O four से अभिक्रिया करता है तो क्या बनाता है, zinc sulphate Z N S O four बनाता है, और हाइड्रोजन क्या कर रहा है, विस्थापित कर रहा है। यहाँ पे देखिए जिंक सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ अभिक्रिया कर जिंक सल्फेट तथा हाइड्रोजन गैस बनाता है, यह विस्थापन अभिक्रिया। तो पहला वाला ऑप्शन क्या है, कथन है, सही है, मतलब पहला वाला सही है। जिंक ऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कर जिंक ऑक्साइड बनाता है, ये गलत कथन है, ठीक है। जिंक जिंक ऑक्साइड जो होता है के साथ अभिक्रिया कर, किसके साथ, यहाँ पे कुछ दिया ही नहीं है कि जिंक ऑक्साइड जो है जिंक ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करके जिंक ऑक्साइड बनाता है, जो कि ऐसा नहीं होता, ठीक है, ये गलत है। तो यहाँ पे देखिए पहला कथन आपका सही है और दूसरा कथन गलत है, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा दोनों कथन फर्स्ट तथा तर्क सेकंड सही है, ये गलत हो गया ऑप्शन। कथन फर्स्ट तथा तर्क सेकंड दोनों सही है, परंतु तर्क अभिकथन अब स्पष्टीकरण नहीं है। अब अभिकथन फर्स्ट सही है परंतु तर्क गलत है, यानी सी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, कथन फर्स्ट वाला सही है और दो वाला क्या है, गलत है, ठीक है।
सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। यहाँ पे देखिए निम्नलिखित रासायनिक समीकरणों को पूरा करके पूरा कीजिए। यहाँ पे देखिए एन ए ओ एच दिया है, यहाँ पे खाली स्थान C H C H three C double O H दिया है, यहाँ पे बन रहा है C H three C double O N A plus H two O बन रहा है। देखिए इसमें से कौन सा आपका ऑप्शन सही होगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे देखिए एन ए है तो यहाँ पे एन ए है, ठीक है, और यहाँ पे सी डबल ओ है तो सी डबल ओ है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए कार्बन कितने हैं, एक दो दो कार्बन, एक ये कार्बन है, एक एक कार्बन है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए हाइड्रोजन एक है, हाइड्रोजन इधर दो है, इधर ऑक्सीजन कितने हैं, ऑक्सीजन एक है, इधर ऑक्सीजन एक है। तो इसमें देखिए आपका कौन सा ऑप्शन सही होगा, यहाँ पे बी वाला ऑप्शन, यहाँ पे क्या C H three C double O H, यानी कि यहाँ पे ये पहले से भरा है, यानी कि C H three C double O H ही रहेगा ना, यहाँ से पहले से यह फुलफिल किया गया है, तो इसका सही जवाब बी वाला ही करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए क्या है आपका अगला नंबर। देखिए यहाँ से उपखंड जीव विज्ञान स्टार्ट होता है। अंतः श्वसन के दौरान वायु प्रवाह का सही मार्ग कौन सा है, यानी कि वायु प्रवाह का सही मार्ग क्या है। देखिए यहाँ पे ऑप्शन देखेंगे तो पहले नासा द्वार से वायु क्या है, ग्रासनली, ग्रासनली से कंठ से होते हैं श्वासनली और कूपिकाओं तक चले जाते हैं। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। अब अगला देखिए, निम्नलिखित कथन तथा कारण को पढ़कर दिए गए विकल्पों में से सही विकल्प का चयन कीजिए, जो एक नंबर का रहेगा। देखिए कथन क्या आपका है, पिता से प्राप्त क्रोमोसोम से बच्चों के लिंग का निर्धारण होता है, ये कथन सही है, ठीक है। पिता, जिसमें पिता में क्या होता है, क्रोमोसोम जो होता है यक्स वाई होता है, यही निर्धारण करता है, लिंग का निर्धारण करता है। अगला कारण दिया है कि मानव पुरुष में मानव पुरुष में एक यक्स और एक वाई गुणसूत्र होता है, सही बात है। जो व्यक्ति होता है, जो पिता होते हैं, में यक्स और वाई गुणसूत्र होते हैं, ठीक है। तो दोनों कथन क्या है, सही है, एक दूसरे की व्याख्या भी कर रहा है। तो इस प्रश्न का सही जवाब आपका कौन सा होगा, तो देखिए कथन और कारण दोनों सत्य हैं, कारण कथन सही व्याख्या करता है, यानी ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा आपका। अगला नंबर देखिए सोलहवां नंबर का, ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिएगा। देखिए सोलहवां क्या है, विद्युत आवेग के प्रवाह का सही दिशा कौन सा है, यानी दिशा कौन सा। देखिए ये जा रहा है और ये एक दिशा में है, ये एक दिशा में, लेकिन ये जो है एक दूसरे को अपोजिट बनाया ना, तो ये वाला ऑप्शन तो सही नहीं होगा। इसके अलावा देखिए ये धारा की दिशा इधर दिखाया, लेकिन ये आपका पूंछ जो इधर हो गया, तो ये वाला भी कथन सही नहीं होगा। यहाँ भी देखिए एक दूसरे का अपोजिट हो गया, तो ये भी नहीं होगा। तो देखिए सही दिशा कौन सा होगा, ये वाला, पहले वाला आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। सोलहवां का क्या होगा आपका, पहला वाला सही होगा। अगला नंबर देखिए सत्रहवां नंबर का, थायरॉक्सिन के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है। आपको थायरॉक्सिन के बारे में बताना कौन सा कथन सही नहीं है।
देखिए थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए लौह अयस्क आवश्यक होता है, ये पहले ही कथन आपका क्या हो जाएगा, गलत माना जाएगा, इसलिए कि यहाँ नहीं पूछा है तो पहले वाला ही सही होगा। इसके अलावा यह शरीर में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसाओं के उपापचयन का नियमन करता है, सही है। थायरॉक्सिन थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए थायराइड ग्रंथि को आयोडीन की आवश्यकता होती है, यह भी कथन सही है आपका। थायरॉक्सिन को थायराइड हार्मोन भी कहते हैं, सही है। यानी कि आपको कौन सा गलत कथन है, पहले वाला, थायरॉक्सिन के संश्लेषण के लिए लौह अयस्क आवश्यक होता है, यही कथन आपको क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, उन्नीस नंबर का सवाल क्या है आपका, अरे अठारहवां नंबर का, निम्नलिखित चित्र में भाग ए और बी सी किस क्रम में है, यानी कि ए जो है, बी जो है, सी किसको दिखाता है, ठीक है। यहाँ पे ये ध्यान देना है कि ए बी सी किसको दिखा रहा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ए जो होता है बीजांड को दिखाता है, किसको, बीजांड को, ये जो भाग है बीजांड को दिखा रहा है। ये वाला जो भाग है आपको प्रांकुर को दिखाता है, और जो नीचे वाला ये वाला भाग होता है ये दिखाता है मूलांकुर को। तो ये हुआ बीजांड, प्रांकुर और मूलांकुर। तो देखिए बीजांड, प्रांकुर और मूलांकुर ये क्रम से दिया ना, तो पहले वाला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा आपका, ठीक है। उन्नीस नंबर का देखिए यहाँ पे, जनन के लैंगिक अलैंगिक विधि से उत्पन्न संतति में परस्पर अधिक समानता होती है, क्योंकि देखिए अलैंगिक जनन में ही केवल एक जनन भाग लेते हैं, यह कथन आपका क्या है, पहला वाला सही है। अलैंगिक जनन में युग्मक शामिल नहीं होते हैं, ये भी कथन आपका क्या होता है, सही है, ठीक है, यह कथन आपका सही है। अब देखिए अलैंगिक जनन लैंगिक जनन से पहले होता है, गलत। अलैंगिक जनन लैंगिक जनन के बाद होता है, ये भी कथन गलत, यानी पहला और सेकंड वाला क्या हो जाएगा, सही होगा, ए वाला ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। बीसवां नंबर का देखिए, एक आहार नाल श्रृंखला में तीसरे पोषी स्तर पर हमेशा कौन होता है, ठीक है। देखिए तीसरे पोषी स्तर पूछा है तो तीसरे पोषी स्तर पर क्या होता है, मांसाहारी आते हैं, जो मांस वांस खाते हैं वो तीसरे पोषी स्तर के अंतर्गत आते हैं। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं कि किस प्रकार का बोर्ड के एग्जाम में सवाल आने वाले हैं। देखिए यहाँ पे यहाँ पे उपखंड क स्टार्ट होता है, जो टोटल कितने नंबर के रहेंगे, चार नंबर के। यहाँ दो प्रश्न पूछा है इसमें, और ये कितने नंबर के, चार नंबर के हैं। ये सभी भौतिक विज्ञान के सभी सवाल हैं। देखिए पहला नंबर का सवाल क्या कर रहे हैं कि दृष्टि दोष किसे कहते हैं, ये कितने प्रकार के होते हैं, आपको यही बताना है, ठीक है। देखिए दृष्टि दोष जो होते हैं क्या होते हैं, जब आपको निकट या दूर रखी हुई वस्तु स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं देता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, दृष्टि दोष कहते हैं, ठीक है। ये कितने प्रकार के होते हैं, तो ये निकट दृष्टि दोष, दूर दृष्टि दोष, जरा दृष्टि जा, जरा दृष्टि दोष, ये प्रकार के होते हैं। तो ठीक है, ये निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, तो निकट, दूर और जरा दृष्टि दोष आप लिख सकते हैं। इस प्रश्न का यही उत्तर हो जाएगा। हमें आकाश में इंद्रधनुष केवल वर्षा के बाद ही क्यों दिखाई देता है, ठीक है, इसके बारे में आपको लिखना है, इसको तैयार कर लीजिएगा कि हमें इंद्रधनुष क्यों दिखाई देता है। चलिए इसके आंसर को देखते हैं। देखिए यहाँ पे दृष्टि दोष क्या होता है या कितने प्रकार का, पहले इसका आंसर देखते हैं, फिर इसके बाद इसका आंसर देखेंगे, ठीक है। देखिए देखिए दृष्टि दोष जो होता है जब आंखों की समंजन क्षमता क्षीण हो जाती है, ठीक है, तब वस्तुएं स्पष्ट नहीं दिखाई देती है। इस स्थिति में वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के आगे या पीछे कहीं भी बन सकता है। इसी दोष को क्या कहते हैं? दूरदृष्टि दोष कहते हैं। ये ठीक है। दूरदृष्टि दोष क्या है? दृष्टि दोष निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, निकट दृष्टि दोष, दूरदृष्टि दोष, जरा दूर जरा दूरदृष्टि दोष निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। इसको आप एग्जाम में इसी प्रकार से आपको लिखना रहेगा, जो बताएं इसको एक जगह लिख लीजिए, ठीक है। चलिए अब अगले प्रश्न का आंसर देखते हैं। देखिए इसका आंसर इंद्रधनुष के बारे में देखना है, तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, इंद्रधनुष के बारे में ध्यान दीजिए। देखिए इंद्रधनुष क्यों बनता है? वर्षा के समय या उसके बाद जब धूप निकलता है तो आकाश में रंगीन संकेंद्रित वृत्तीय चाप सूर्य के विपरीत ओर दिखाई पड़ते हैं। यह रंगीन संरचना इंद्रधनुष कहलाता है। देखिए ये इंद्रधनुष की चित्र है, आप इसको बना लीजिए, इस प्रश्न को एकदम तैयार कर लीजिए। बोर्ड दो हज़ार चौबीस एग्जाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल आने वाला, ठीक है। देख सकते हैं कि श्वेत प्रकाश आ रहा है, वर्ण विक्षेपण हो रहा है आंतरिक परावर्तन के कारण। इधर जो आँख को आपको लाल और बैंगनी रंग और इसके बीच में जितने भी रंग होते हैं आपको दिखाई देने लगता है, इसीलिए आपको क्या होता है, इंद्रधनुष स्पष्ट रूप से दिखाई देता है, ठीक है। समझ में आ गया होगा। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। यहाँ पे देखिए क्या है आपका सवाल, दूसरा नंबर का, ये चार नंबर का रहेगा, दो प्रश्न पूछा है। देखिए उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहा जाता है। अगला प्रश्न है अवतल दर्पण तथा उत्तल दर्पण के उपयोग लिखिए। चलिए इस प्रश्न का आंसर आपको बताते हैं। देखिए उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस क्यों कहते हैं, ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए पूरा, ठीक है। देखिए ये उत्तल लेंस है, जब प्रकाश की किरण मुख्य अक्ष के समानांतर चल रही है, लेंस से परावर्तन के बाद क्या होता है, एक बिंदु पर एकत्रित होता है, इसीलिए क्या कहते हैं। देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, उत्तल लेंस प्रकाश किरणों के एक बिंदु पर एकत्रित करता है, इस कारण इसे अभिसारी लेंस भी कहते हैं। तो इसका आंसर ये आप एक जगह लिख लीजिए, ठीक है। ध्यान दीजिए जितने भी प्रश्न है उसका आंसर आपको बताने वाले हैं, तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। यहाँ अवतल दर्पण एवं उत्तल दर्पण के उपयोग लिखना है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए जो अवतल दर्पण होता है, ठीक है, अवतल दर्पण का जो उपयोग होता है, क्या डॉक्टर क्या करता है, दांत देखने में, दांत को देखना है तो डॉक्टर प्रयोग करते हैं, ठीक है, यहाँ पे करते हैं। जबकि उत्तल लेंस का उत्तल दर्पण का जो प्रयोग होता है, जो गाड़ी होता है उसके बगल के जो हेडलाइट, जो गाड़ी, सॉरी दोस्तों, जो उत्तल दर्पण होता है, जो गाड़ी होता है उसके बगल में जो शीशा लगा होता है पीछे का दृश्य देखने के लिए, वहाँ पे क्या करते हैं, उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं, ठीक है। समझ में आ गया होगा। इन प्रश्नों का आप जरूर तैयार कर लीजिए। अब अगला नंबर का सवाल देखिए, तीसरा नंबर का क्या है कि किसी चार ओम प्रतिरोध से प्रति सेकेंड सौ जूल ऊष्मा उत्पन्न हो रही है, प्रतिरोधक के सिरों पर विभवांतर ज्ञात कीजिए। क्या क्या याद करना है, विभवांतर ज्ञात करना है। देखिए प्रति सेकेंड, देखिए इसका अभी आपको बताएं, देखिए क्या होता है, ऊष्मा का formula H equal to V square R upon क्या होता है, टी होता है। यहाँ देखिए प्रति सेकेंड कितना है, सौ जूल है ना, तो यहाँ पे सौ रख दीजिए एच की जगह पे। भी का मान पूछा तो we square टी का मान कितना दिया प्रति सेकंड, मतलब एक दिया है, अपान आर का मान कितना चार है तो चार कर लीजिए। अब देखिए चार का गुणा तिरक करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार सौ होगा, बराबर भी स्क्वायर होगा। देखिए स्क्वायर हटाने के लिए क्या करें, दोनों पक्षों को कर लेंगे, दोनों पक्षों को कर ले लीजिए। तो चार सौ का वर्गमूल कितना होता है, बीस होता है, तो भी बराबर देखिए भी बराबर कितना आया, भी बराबर आया बीस वोल्ट आया, कितना आया बीस वोल्ट आ गया, ठीक है। इस प्रश्न को हम तैयार कर लीजिए, तो इसका सही जवाब आंसर कितना होगा, बीस वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए सेकेंड वाला, बीस ओम प्रतिरोध की कोई विद्युत स्थिति पाँच एम्पीयर विद्युत धारा लेती है, तीस सेकेंड में, में उत्पन्न ऊष्मा परिकलित कीजिए। तो देखिए यहाँ पे फार्मूला कौन सा लगेगा, H equal to I square R T लगेगा। आई का मान कितना है पाँच है तो पाँच का स्क्वायर गुणे आर का मान कितना है बीस है तो बीस कर लीजिए, और टी का मान कितना है तीस सेकंड है, तीस सेकंड कर लीजिए। अब इसी को हल कर लीजिए, देखिए पचास पच्चीस हो जाएगा और तीन दुना का छः यानी छः सौ हो जाएगा। अब पच्चीस छः का कितना होता है डेढ़ सौ, तो डेढ़ सौ कीजिए, इतना इतना जूल क्या होगा परिकलित होगा। तो ये आपका क्या हो जाएगा, देखिए कितना छोटा छोटा सवाल पूछा है, टोटल चार नंबर का एक प्रश्न दो नंबर का, दो नंबर का ये था, दो नंबर का ये, चार नंबर का आपका सवाल हो गया, ठीक है। इस प्रकार से बोर्ड के एग्जाम में इन प्रश्नों को आप हल कीजिएगा। अब यहाँ पे देखिए चौथा नंबर का टोटल छः नंबर का है, इसमें तीन प्रश्न दिया है, प्रत्येक दो दो नंबर का, ध्यान दीजिएगा। पहला, दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती है, इसका आपको आंसर लिखना है। तो देखिए दो चुंबकीय क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद क्यों नहीं करती हैं, क्योंकि ये एक दूसरे के समांतर होती है। जितनी भी चुंबकीय रेखाएं होती है एक दूसरे क्या होती है, समांतर होती है। इसका मुख्य कारण क्या होता है, समांतर होती है। चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण लिखना है, ठीक है, इसका आंसर आप लिख लीजिएगा, चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण क्या होते हैं। तो चलिए इसके आंसर आंसर बता देते हैं आपको यहीं पे। देखिए चुंबकीय क्षेत्र चुंबकीय क्षेत्र रेखाओं के गुण जो होते हैं, तो पहला आप लिख सकते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र चुंबकीय बल रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं प्रतिच्छेद करती है। दूसरा आप लिख सकते हैं कि चुंबकीय जो बल रेखाएं होती है उत्तरी उत, देखिए ये चुंबक है ना, उत्तरी ध्रुव से निकल के दक्षिणी ध्रुव में ऐसे निकलती है और दक्षिणी ध्रुव में प्रवेश करती है। ये आप इसका आंसर लिख सकते थे। किसी चुंबकीय क्षेत्र में स्थित विद्युत धारावाही चालक पर आरोपित बल अधिकतम कब होता है, ये सब आप आंसर लिख लीजिएगा सभी, ठीक है। चलिए अब अगला अथवा में देखिए, ये प्रश्न ऊपर नहीं आएगा तो नीचे आपका दिया है, ये भी छः नंबर का है। फ्यूज तार विद्युत संधारित का बचाव किस प्रकार से करती है, इस प्रश्न को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। सेकंड है कि धारावाही परिनालिका के उपयोग द्वारा किन अवस्थाओं में अस्थायी विद्युत चुंबकीय प्राप्त किया जाता है, परिपथ आरेख खींचकर उत्तर स्पष्ट कीजिए। छह नंबर का टोटल है। अब यहाँ देखिए आपको उपखंड ख स्टार्ट होता है, ठीक है, जो रसायन विज्ञान के सभी सवाल हैं। यहाँ पे चार समीकरण है, चार नंबर का रहेगा। निम्नलिखित अभिक्रियाओं के लिए संतुलित समीकरण आपको लिखना है। पहला देखिए, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल दानेदार जिंक से जिंक के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है। तो अभी आपको ये समीकरण बताए थे, देखिए क्या बताए थे, तनु सल्फ्यूरिक अम्ल दानेदार जिंक के साथ, यानी जिंक जो होता है तनु sulphuric H two S O four के साथ क्रिया करेगा तो क्या बनाएगा, तो Z N S O four बनाता है। क्या बनाता है, Z N S O four बनाएगा। इसके साथ में हाइड्रोजन गैस विस्थापित करता है। तो ये इसका समी, बस सिर्फ इतना लिख देंगे आपको तुरंत एक नंबर एग्जामिनर दे देगा, और इसमें कुछ करना नहीं, बस संतुलित समीकरण आपको लिखना है। तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मैग्नीशियम पट्टी के साथ अभिक्रिया करता है, ठीक है। तो देखिए तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल मतलब H C L, H C L hydrochloric अम्ल होता है, मैग्नीशियम ना एम जी के साथ क्रिया करता है तो क्या बनता है, ये अभिक्रिया करके एम जी सी एल बनाएगा और एच टू बना दे, यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस करके एच टू आ जाएगा, क्या हो जाएगा एच टू। तो देखिए यहाँ टू ले लेंगे तो M G C L two हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आपको समीकरण सिर्फ लिखना है, ठीक है। तीसरा नंबर देखिए, नाइट्रोजन हाइड्रोजन गैस से संयोग करके अमोनिया बनाता है, इसका समीकरण आप तैयार कर लीजिए। हाइड्रोजन सल्फाइड गैस का वायु में दहन होने पर जल एवं सल्फर डाइऑक्साइड बनता है, इसका आप समीकरण पूरा तैयार कर लीजिएगा बोर्ड के एग्जाम के लिए। यहाँ पे देखिए निम्नलिखित का कारण सहित आपको लिखना, टोटल चार नंबर के प्रश्न रहेंगे, ठीक है। देखिए पहला क्या है कि प्लेटिनम, सोना एवं चांदी का उपयोग आभूषण बनाने के लिए किया जाता है, क्यों किया जाता है, इसका कारण आपको लिखना है। अगला है कि निष्कर्षण प्रक्रम में कार्बोनेट एवं सल्फाइड अयस्क को ऑक्साइड में परिवर्तित किया जाता है, इसका भी कारण और आंसर लिखना है। सभी तैयार कर लीजिए प्रश्न को, ठीक है। देखिए सहसंयोजी आबंध किसे कहते हैं, सहसंयोजी आबंध के दो लक्षण आपको लिखना है, इस प्रश्न को तैयार कीजिए। साथ में अब देखिए I U P S C नाम लिखना है, C H three C H two C H O C H three C O C H three, इसका क्या करना है, I U P S C नाम आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कठोर जल को साबुन से उपचारित करने पर झाग के निर्माण को समझाइए, यानी झाग क्यों बनता है, कैसे होता है, ये आपको समझाना है, इस प्रश्न को जरूर तैयार कर लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है आपके सामने, ध्यान दीजिए। यहाँ पे अथवा दिया है, आपको क्या करना है, टिप्पणी लिखना है, तीन दिया है, तीनों के बारे में लिखते हैं, टोटल छह नंबर मिलेगा। विकृति गंधिता क्या होता है, रेडॉक्स अभिक्रिया क्या है, एस्टरीकरण अभिक्रिया क्या है, सभी आप तैयार कर लीजिए, ठीक है। एक भी प्रश्न छोड़िएगा मत, सभी तैयार करके जाइएगा, यही बोर्ड के एग्जाम में आने वाला है, ठीक है। उपखंड ग जो है ये जीव विज्ञान से संबंधित प्रश्न है। देखिए क्या है, जैव निम्नीकरण निम्नकरण और गैर जैव निम्नीकरणीय पदार्थों के बीच अंतर आपको बताना है, इनके उदाहरण भी आप साथ में देना है। निम्नलिखित चित्र में अंतःस्रावी ग्रंथियों का नाम अंकित चित्र बनाना है। टोटल कितने नंबर का, चार नंबर का, ठीक है। सामने सभी प्रश्न दिए गए हैं, इन प्रश्नों को एक जगह देख के आप इसका आंसर तैयार कर लीजिएगा। देखिए निम्नलिखित गद्यांश को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। टोटल कितने नंबर का है, चार नंबर के। पहले इसको पढ़ना है, फिर इसके बाद नीचे इसका प्रश्न दिया है, पूछ रहा है, उसी को आपको हल करना है। देखिए क्या है, इसकी व्याख्या इस तथ्य में निहित है कि मानव के सभी गुणसूत्र पूर्ण रूपेण युग्म नहीं होते। मानव में अधिकतर गुणसूत्र माता और पिता के गुणसूत्रों के प्रतिरूप होते हैं। इनकी संख्या बाईस जोड़ी होती है, परंतु एक युग्म जिसे लिंग गुणसूत्र कहते हैं जो सदा पूर्ण जोड़े में नहीं होते। स्त्री में गुणसूत्र का पूर्ण युग्म होता है तथा दोनों यक्स कहलाते हैं, लेकिन पुरुष में यह जोड़ा परिपूर्ण जोड़ा नहीं होता है, जिसमें एक गुणसूत्र सामान्य आकार यक्स होता है तथा दूसरा गुणसूत्र छोटा होता है जिसे वाई गुणसूत्र कहते हैं। अतः स्त्रियों में एक्स एक्स तथा पुरुषों में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं। क्या अब हम यक्स और वाई का वंशानुगत पैटर्न पता कर सकते हैं? यहाँ पहला प्रश्न, इसको पढ़ के इसी में से आंसर देना है। पहला कह रहा है लिंग निर्धारण वंशानुगत कैसे हो सकता है, ठीक है, कैसे हो जा हो सकता है, तो इसको पढ़िए, इसमें से आंसर दीजिएगा। लिंग जो निर्धारण कौन करता है, तो पिता के गुणसूत्र, जैसे एक्स वाई पिता में होता है तो पिता में जो एक्स वाई होता है यही लिंग का निर्धारण करता है। समझ में आ गया। मानव में बच्चे का लिंग निर्धारण कैसे होता है, तो पिता के द्वारा ही होता है, ठीक है। कैसे होता है इसको पढ़िए, इसमें से इसका आंसर आपको छांटना रहेगा। अगला नंबर देखिए, ग्यारहवां नंबर का जो लास्ट क्वेश्चन है कि मानव आहार नाल का आरेख बनाइए और इसमें निम्नलिखित भागों को नामांकित कीजिए। बस आहार नाल बना के आपको मुख दिखाना है, ग्रसिका दिखाना, अमाशय और छोटा। देखिए यही आहार नाल है, जैसे मनुष्य है ना, मनुष्य का मुख है, मुख से ये जो आ रहा है भाग ना, यही आहार नाल, इसी को आपको तैयार करना है। टोटल ये बनाएंगे और सभी को दिखा देंगे तो टोटल छः नंबर मिलेगा, ठीक है। अथवा में दिया है कि स्त्रीकेसर का स्वच्छ एवं नामांकित आरेख बनाइए तथा उसमें परागनली की वृद्धि और बीजांड में उसके प्रवेश करते हुए दिखाइए। टोटल छः नंबर का। देखिए जितने भी मॉडल पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए, एक भी क्वेश्चन को आप छोड़िएगा मत, सभी क्वेश्चन को आप जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। आपके दो हज़ार तेईस में जो मॉडल पेपर था इसमें से मैक्सिमम सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में पूछा गया था। तो इस मॉडल पेपर को खूब अच्छे से तैयार कर लीजिए, ठीक है। यही मॉडल पेपर आपके बोर्ड के एग्जाम में सेम टू सेम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको इसी प्रकार प्रत्येक सब्जेक्ट के जितने भी मॉडल पेपर हैं आप सभी को बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखा करें, ठीक है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।